नमस्कार दोस्तों, Indian money dot com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है फयाज। आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये मेरा बहुत पसंदीदा टॉपिक है। मैं खुद बहुत दिन से क्यूरियस था इसको जानने के लिए कि क्या एक्चुअली में बैंक नीलाम करने वाली प्रॉपर्टीज को आपको खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, और आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है। आज हम लोग इन डिटेल में डिस्कस करेंगे कि जो भी हम लोग देखते हैं ना कि ऑक्शन हो रहा है, ये एक बंदा बोलता है कि हाँ पांच लाख, दूसरा बंदा बोलता है छह लाख, फिर अगर पहला बंदे ने पांच लाख के छह लाख के ऊपर नहीं बोला तो फिर ये दूसरे बंदे की प्रॉपर्टी हो जाती है। लेकिन इस तरह की प्रॉपर्टी को क्या आपको खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए, ये आपको काफी ज्यादा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, क्योंकि मैं आज पूरी जानकारी दूंगा, कंप्लीट डिटेल्ड वीडियो होगा ये इस पूरे एस्पेक्ट के ऊपर, इस पूरे टॉपिक के ऊपर। हम आपको नीलामी वाली प्रॉपर्टी के फायदे भी बताएंगे, उसके थोड़े बहुत चैलेंजेस भी बताएंगे, और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको एक क्लैरिटी मिल जाएगी कि हाँ अगली बार नीलामी वाली प्रॉपर्टी को मुझे खरीदना चाहिए कि नहीं खरीदना चाहिए। और ये वीडियो जरूरी इसलिए भी है क्योंकि दिसंबर थर्टीएथ से SBI, State Bank of India ने देश भर में अपनी हजारों प्रॉपर्टीज को ऑक्शन के लिए यहां पर खुलू शुरू कर दिया है। और बेसिकली ऑलमोस्ट यहां पर एसबीआई के साथ साथ पंजाब नेशनल बैंक ने भी अपनी जितनी भी प्रॉपर्टीज थे उनकी, उनको भी यहां पर वो ऑक्शन के लिए निकाल रहे हैं। अब बैंक्स कौन सी प्रॉपर्टीज को ऑक्शन के लिए निकालते हैं? वो लोग जो कि बैंक जाते हैं अपना लोन लेने के लिए, लेकिन अपनी प्रॉपर्टीज को गिरवी रख के जब वो लोन लेते हैं और किसी कारणवश उस लोन को सही वक्त पर उन लोग चुका नहीं पाते हैं, तो बैंक्स उस प्रॉपर्टी को हथिया लेती है। उस बैंक उस प्रॉपर्टी की लीगल अब मतलब ओनरशिप बैंक के पास आ जाती है। ओनरशिप नहीं बल्कि पोजीशन आ जाती है। ओनरशिप बैंक देने के लिए ही ऑक्शंस को निकालती है। और आज आपको पता चल जाएगा कि क्या इस तरह की प्रॉपर्टीज को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो चलिए सीधा पॉइंट पर आते हैं। बात करें अगर रूल्स एंड रेगुलेशन की, तो इसमें बेसिकली अगर आप एक इंडियन सिटीजन हैं तो आपको किसी भी तरह की ऐसी जो प्रॉपर्टीज होती हैं उसका पोजीशन लेने में, उस तरह के बिडिंग में हिस्सा लेने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर आप लीगल इंडियन सिटीजन हैं और अगर आप उस पर्टिकुलर शहर में रहते हैं जहां पर ये प्रॉपर्टीज हो रही है, तो बहुत सारे ई ऑक्शंस भी होते हैं जहां पर आप ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी जाकर इस तरह के जो बिडिंग्स होते हैं उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इस तरह की प्रॉपर्टीज के पोजीशन भी ले सकते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल कि क्या बिडिंग वाली प्रॉपर्टीज को लेना, ऑक्शन वाली प्रॉपर्टीज को लेना फायदे का सौदा है कि नहीं है? ये ऑफकोर्स इकोनॉमिकली काफी ज्यादा फायदे का सौदा होता है, क्योंकि आपको जो ऑक्शन वाली प्रॉपर्टीज होती है वो आपको ओपन मार्केट के रेट्स की तुलना में लगभग 10 से 20% के डिस्काउंट पर मिलती है। एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए कि एक करोड़ रुपए का कोई प्रॉपर्टी है, एक करोड़ रुपए का कोई घर है, जो अगर आप डायरेक्टली ओनर से खरीदने के लिए जाते हो तो शायद आपको एक करोड़ रुपए देना पड़ सकता था, लेकिन आप यहां पर क्योंकि ऑक्शन के माध्यम से ले रहे हैं तो कई बार ये डिस्काउंटेड प्राइस में बिकती हैं, डिस्काउंटेड प्राइस में अवेलेबल होती, तो बहुत मुमकिन है कि आपको वो सेम प्रॉपर्टी एक करोड़ रुपए के बजाय सिर्फ अस्सी लाख रुपए में मिल जाए, यानी कि आपको लगभग यहां पर बीस लाख रुपए का फायदा मोटा मोटा फायदा आपको देखने को मिलेगा। एक और एडवांटेज जो होता है इस तरह की प्रॉपर्टीज को लेने का वो ये है कि ये ready to move in properties होती हैं। बहुत सारे जो हम लोग अपार्टमेंट्स या विला लेने के लिए जब जाते हैं तो डेवलपर के पास जब भी हम लोग जाते हैं बात करने के लिए तो वे काफी ज्यादा अंडर कंस्ट्रक्शन के स्टेट में होते हैं। अंडर कंस्ट्रक्शन के दौरान ही लोग बुकिंग वगैरह कर लेते हैं और उसके बाद पोजीशन मिलने का वेट करते हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर एक रेडीमेड प्रॉपर्टी अगर प्रॉपर्टी है ऑक्शन पर तो ये आपको रेडीमेड प्रॉपर्टी खड़ी हुई मिल रही है। इसमें आपका बहुत हद तक टाइम बच रहा है, पैसा बच रहा है और आपका एनर्जी भी बच रही है और आपको अगर पूरा ट्रांजैक्शन ठीक ठाक रहा तो आपको फटाक से प्रॉपर्टी का पोजीशन भी मिल जाएगा। अब ये तो हो गई सारी अच्छी अच्छी बातें, मजेदार बातें कि जिससे कि आपका यहाँ पर रुझान बढ़ जाएगा इस तरह की प्रॉपर्टीज में निवेश करने के लिए। लेकिन हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, फायदा भी होता है, नुकसान भी होता है, फायदा भी होता है, चैलेंजेस भी होते हैं। तो आज अब हम लोग बात करेंगे चैलेंजेस की, कौन-कौन से चैलेंजेस आपको डील करने पड़ते हैं अगर आप एक ऑक्शन वाली प्रॉपर्टी को खरीदने जाते हैं। तो सबसे पहला चैलेंज तो यहां पर यह होता है कि physical condition of the property might not be that good. यहां पर अगर आप एक नया घर, रेडीमेड घर खरीदने के लिए जाते हो तो आपको फिजिकल कंडीशन एकदम चकाचक मिलती है। लेकिन यहां पर क्योंकि ऑक्शन प्रॉपर्टी है, ऑक्शन किसी भी चीज को अगर आप खरीदने जाएंगे तो उसकी प्रॉपर्टी की कंडीशन अच्छी नहीं है, क्योंकि ओनर ने उसका मेंटेनेंस करना बहुत दिन से बंद कर दिया होता है। बैंक्स भी उसको मेंटेन नहीं करते क्योंकि बैंक को भी वो प्रॉपर्टी रखनी नहीं है। तो हो सकता है कि आपको एक फटी टूटी हालत में एक प्रॉपर्टी मिले जिसका आपको वापस खरीदने के बाद पूरा रेनोवेशन वगैरह करना पड़े। और शायद इसीलिए ये सारी प्रॉपर्टीज अपने मार्केट प्राइस से 10-20% कम डिस्काउंट पर भी मिलती है, क्योंकि इसकी कंडीशन अब उतनी अच्छी आपको नजर नहीं आएगी। अगला जो चैलेंज यहां पर यह होता है कि आपका जो टाइटल ड्यू डिलिजेंस की जो बात आती है तो यहां पर भी आपको एक सस्पेंस या फिर यहां पर भी आपको एक सरप्राइज देखने को मिल सकता है, क्योंकि बैंक्स, मान लीजिए मेरा एक प्रॉपर्टी है, मुझे लोन चाहिए, मैं बैंक के पास जाता हूं, मैं अपनी प्रॉपर्टी गिरवी रखता हूं, लोन लेता हूं, लोन से अपना काम करता हूं, किसी कारणवश अपने लोन को चुका नहीं पाता हूं। अब बैंक ने मेरी प्रॉपर्टी ले ली और बैंक के पास वो प्रॉपर्टी चली गई है। अब बैंक को लगता है कि मैंने वो प्रॉपर्टी सिर्फ बैंक को दी है और किसी को नहीं दी, लेकिन हो सकता है कि मैंने वो प्रॉपर्टी किसी और के पास भी दी हो, किसी और के पास भी गिरवी रखी हो, किसी और के साथ भी इस प्रॉपर्टी के टाइटल हो, या फिर हो सकता है कि मैं अकेला ओनर ना हूं इस प्रॉपर्टी का, और भी लोग हों जो इस प्रॉपर्टी के ओनरशिप पे हिस्सेदारी या क्लेम कर सके। और बैंक अपने आप को ऐसे किसी भी लफड़े से दूर रखती है। ये बैंक के बिडिंग ऑक्शन के जो क्लॉजेस होते हैं उसमें इंक्लूड नहीं होता और बैंक इसकी साफ-साफ जानकारी भी आपको दे देती है। तो अगर आप इस प्रॉपर्टी को खरीदते हैं तो ये अब आपका हेडेक है कि आप इस तरह की सिचुएशन से कैसे डील करना चाहते हैं। तो ये आपको बहुत जरूरी है कि आप पूरी अपनी रिसर्च कर लें, अगर आप जो भी प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं उसके बारे में जांच पड़ताल कर लें अच्छे से, और उसके बाद सारे पहलुओं को ध्यान में रखने के बाद ही आप फैसला करें कि यदि आपको इस प्रॉपर्टी में निवेश करना है कि नहीं करना है। अगला जो चैलेंज होता है वो होता है पोजेशन ऑफ द प्रॉपर्टी. कई बार इमूवेबल प्रॉपर्टीज की जब बात आती है, मान लीजिए लैंड हो गया, घर हो गया, अपार्टमेंट हो गया, तो ये सारी प्रॉपर्टीज जब हम लोग गिरवी रख के लोन लेते हैं तो बैंक्स भले ही उस प्रॉपर्टी की ओनरशिप के पेपर्स आपसे ले लेते हैं, आपसे पेपर्स आपसे छीन लेते हैं, लेकिन कई कंडीशंस में उसकी पोजेशन या फिर उस प्रॉपर्टी को खाली वगैरह करवाना वो बैंक्स नहीं करती हैं। वो अब आपकी ज़िम्मेदारी हो जाती है, वो आपका हेडेक हो जाता है। अगर आप उस प्रॉपर्टी को ऑक्शन करके उसकी नीलामी में हिस्सा लेके अगर उस प्रॉपर्टी को खरीद लेते हैं तो अभी आपकी ज़िम्मेदारी है कि कैसे आप उस प्रॉपर्टी के टेनेंट्स को या उस प्रॉपर्टी पे उस वक्त जो लोग मौजूद हैं उनसे आप कैसे डील करते हैं, उनको कैसे हटवाते हैं, ये अब आपका हेडेक है, आपका सरदर्द है। बैंक यहाँ पर आपकी कोई सहायता नहीं करेगी। इसका बहुत ही सिंपल प्लेन एग्जांपल अगर मैं दूं तो आप, अगर आपने बहुत पहले अमिताभ बच्चन की एक पिक्चर आई थी त्रिशूल, त्रिशूल में जैसे जो संजीव कुमार है वो अमिताभ बच्चन को एक प्रॉपर्टी बेचते हैं पांच लाख रुपए में, बहुत बड़ी प्रॉपर्टी उनको बेच देते हैं। वो इसीलिए क्योंकि उस प्रॉपर्टी पर एक गुंडे का कब्जा होता है और वो गुंडे से केस लड़ते लड़ते संजीव कपूर बहुत थक जाते हैं, लेकिन उनको लगता है कि इस प्रॉपर्टी से अब हाथ धोना पड़ेगा, तो अमिताभ बच्चन को बेच देते हैं। ये बात और है कि अमिताभ बच्चन फाइट करके उस प्रॉपर्टी की पोजीशन ले लेते हैं, लेकिन हो सकता है कि आपके अंदर अमिताभ बच्चन जैसा दिमाग ना हो, हो सकता है आप उतना चैलेंज लेना लेना पाए और उस तरह की फाइट वगैरह में आप इन्वॉल्व खुद को ना करना चाहें, तो ये आपका सरदर्द बन सकता है। तो इसीलिए अगेन किसी भी प्रॉपर्टी में निवेश करने से पहले आप उसकी कंप्लीट जांच पड़ताल कर लें कि क्या उसके ऊपर कोई मौजूदा टेनेंट मौजूद है या नहीं है, उसके बाद ही आप किसी भी प्रॉपर्टी का चुनाव करें। आखिरी और सबसे जरूरी फैक्टर, जो सबसे जरूरी चैलेंज यहां पर होता है वो ये होता है कि आपको आपके फाइनेंसेस को रेडी रखना बहुत जरूरी है। किसी भी बिड में हिस्सा लेने के पहले आपको उस प्रॉपर्टी के बिड अमाउंट में अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हो तो उसका बिड अमाउंट का जो अमाउंट है उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी का, उसका लगभग दस परसेंट आपको पहले ही बैंक के पास जमा करना पड़ता है और बेसिकली अगले वर्किंग डे के अंदर आपको बाकी का पच्चीस परसेंट जमा करना पड़ता है और अगले आने वाले पंद्रह दिन के अंदर आपको बचा हुआ पचपन परसेंट जो प्रॉपर्टी का दाम है, जो कि अग्रीड अमाउंट तय हुआ है, वो आपको डिपॉजिट करना पड़ता है। तो हो सकता है आपको इतने शॉर्ट नोटिस पे लोन ना मिले, तो अपने लोन वगैरह को लेकर भी आप थोड़े से मतलब प्रिपेयर्ड रहें, अपने पैसे वगैरह का भी आप बंदोबस्त कर लें, अपना इंतजाम कर लें, ताकि आप अगर प्रॉपर्टी, अच्छी खासी प्रॉपर्टी अगर आपको मिल भी जाती है तो पैसों की कमी की वजह से वो प्रॉपर्टी आपके हाथ से नहीं निकलना चाहिए। तो ये सारे फैक्टर्स को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो यकीनन आप भी आने वाली जो नीलामी प्रॉपर्टीज हो रही है हमारे देश में एसबीआई और पंजाब नेशनल बैंक और बहुत सारे अन्य अन्य अलग अलग बैंक्स की, जो कि हजारों प्रॉपर्टीज आज ऑक्शन के लिए निकाल रही हैं, जो कि ई ऑक्शन से अवेलेबल हैं, इसकी जानकारी आपको इन सारे बैंक्स की वेबसाइट्स पर अगर आप जाएंगे या फिर अपने नजदीकी बैंक के ब्रांच में जाके आप बात करेंगे तो आपको मिल जाएगी। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये वीडियो पसंद आ गया तो इस वीडियो को अपने फैमिली के साथ शेयर करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। अगर आपके कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में आके हमें बता सकते हैं और हमें हमारे काम को और इंप्रूव करने के लिए आप उत्साहित भी कर सकते हैं। अगर आप Personal Finance के बारे में और बेहतर सीखना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं फाइनेंशियल ffreedom App, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मेरा नाम है फयाज और आप देख रहे हैं IndianMoney.com।